Hello friends, welcome to my channel Dr Priyanka's Kitchen. आज मैं दही की एक ऐसी रेसिपी बताने जा रही हूँ जो आप सबके स्वास्थ्य के लिए बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद है। तो चलिए शुरू करते हैं।
आज मैं यहाँ पर आपको एक ऐसे दही के बारे में जानकारी देने जा रही हूँ जो कि हमारे शरीर में होने वाले जोड़ों के दर्द, जैसे कि गठिया, घुटनों का दर्द, हड्डियों का दर्द, कमर दर्द, यानी कि आर्थराइटिस की जो भी समस्या है वो सब बिल्कुल दूर हो जाएँगी। इसका इस्तेमाल आपको सिर्फ 20 से 25 दिन ही करके देखना है, आपको उतने में ही इस दही का असर समझ में आने लग जाएगा। फ्रेंड्स, दही तो नॉर्मली हम सब खाते ही हैं, तो क्यों ना हम दही को इस तरीके से खाएँ कि हमारे शरीर के जो रोग हैं वो भी दूर हो जाएँ। तो इसके लिए हमें चाहिए कि हम दही जो जमाते हैं उसके जमाने के तरीके को बदल दें। यहाँ पर आप देख रहे हैं मैंने एक मिट्टी का बर्तन ले रखा है। ये देखिए, ये बिल्कुल नया है, मिट्टी का पात्र मैंने खरीद के लाया हुआ है। इसे मैंने अच्छी तरह से धुलकर साफ कर लिया है। ये आप देख सकते हैं, ये काफ़ी थिक है। आप इसका इस्तेमाल बार-बार कर सकते हैं, इसे हमें फेंकने की कोई ज़रूरत नहीं है। इसे आप जैसे नॉर्मल बर्तन को वॉश करते हैं उसी तरह से वॉश करके रोज़ आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। साथ ही यहाँ पर मैंने 1 लीटर दूध लिया हुआ है, जिसे मैंने उबाल कर थोड़ा सा ठंडा कर लिया है। इसे हमें पूरा ठंडा नहीं करना है, बल्कि जब भी हम दही जमाने के लिए दूध का इस्तेमाल करते हैं तो वो हम हल्का सा वार्म यानी ल्यूक वार्म या फिर गुनगुना रखते हैं। तो इस दूध को हमें इस मिट्टी के पात्र में डाल देना है। अब हम इसमें 1 चम्मच दही का जामन डालेंगे, इस तरह से फैलाते हुए, और इसे मिक्स कर देंगे। जामन की क्वांटिटी थोड़ा कम रखते हैं ताकि दही बहुत खट्टा ना हो। अब साथ ही हमने ये लिया हुआ है चूना। ये चूना जो है कैल्शियम होता है, जिसका इस्तेमाल पान वगैरह बनाने में किया जाता है। ये चूना आपको इस तरह से पैकेट में, पाउच में, किसी भी पंसारी की शॉप में बहुत ही आसानी से मिल जाएगा। तो इसका इस्तेमाल हमें कैसे करना है, इसे हमने यहाँ पर ये कट कर लिया है और ये मैंने एक निडल ले रखी है। आप देख रहे हैं ये सिंपल सी निडल है। इसको मैंने ये इसमें डिप किया और इसे हमने बाहर निकाल लिया। आप देख रहे होंगे कि निडल के ऊपर वाइट पार्टिकल्स लग गए हैं, जो कि इस चूना का पार्टिकल है। अब इसे हमें इसमें इस तरह से रोटेट कर देना है ताकि जामन के साथ ही ये चूना भी दूध में अच्छी तरह से मिक्स हो जाए।
ये देखिए, निडल क्लीन हो गई। अब इस निडल को हम हटा दे रहे हैं और इस दही को अब हम इस तरह से ढक देंगे। अब इस दही को ढक कर लगभग सात से आठ घंटे तक हम छोड़ देंगे सेट होने के लिए, या फिर आप इसे रात में जमाइए और सुबह तक में ये दही बहुत अच्छी तरह से जम जाएगी। अब हम आपको इस चूना को स्टोर करने का भी तरीका बता देते हैं। ये देखिए, ये आपको चूना दिख रहा होगा। अब इसे हम एक किसी भी, ये यहाँ पर मैंने एक प्लास्टिक की डिब्बी ले रखी है, ये हमने चूना निकाल लिया है। अब इसे इसी तरह से गीला ही हमें रखना है और चूना को हाथ से एक्चुअली टच नहीं किया जाता है, नहीं तो चूना खराब हो जाता है। ऐसा बोलते हैं कि चूना मर जाता है, तो चूना मरे नहीं, इसके लिए इसे हमेशा गीला रखना है। और दूसरी चीज, इसे कभी हाथों से टच नहीं करना है, बल्कि जब भी हमें इसका इस्तेमाल करना है तो हम ये निडल का इस्तेमाल करेंगे या फिर किसी स्पून का। अब इसको क्या करेंगे, हम पानी भर देंगे इसमें। ये देखिए, चूने में हमने इतना पानी डाल दिया है कि ये डिपसा हो गया है। अब हम इसे इस तरह से कवर कर देंगे। आप चाहें तो इसके लिए कांच का बर्तन भी यूज कर सकते हैं और इसे हम फ्रिज में स्टोर करके रख देंगे, क्योंकि चूना की कोई एक्सपायरी डेट नहीं होती है, बल्कि चूना जब भी सूख जाए, इसका पानी सूख जाए तो चूना खराब हो जाता है और हमें उस वक्त चूने को बदल देना चाहिए। दूसरी चीज, आप चाहें तो इसी चूने में पानी की जगह कच्चा दूध डाल के आप चूने को अच्छी तरह से मिक्स कर लें और उसे स्टोर करके फ्रिज में रख दें। ये दोनों तरीके ही चूना को स्टोर करके रखने का बहुत ही ज़्यादा अच्छा है। आपका चूना कभी ख़राब नहीं होगा, आप इसे लंबे समय तक रख सकते हैं। तो अब हम दही को सेट होने के लिए छोड़ देंगे। इसके बाद इसकी और भी जो फ़ायदे हैं इस दही को खाने के, वो हम आपको वीडियो के बीच में बताते रहेंगे। लगभग छः घंटे बीत चुके हैं। अब मैं इस दही को खोल कर देख लेती हूँ। ये देखिए आप, दही बहुत ही अच्छे से जम गया है। ये मेरा आजमाया हुआ है, इसे मैंने खा कर देखा है, उसके बाद ये रेसिपी मैं आपके लिए लेकर आई हूँ। इस दही के फ़ायदे और भी मैं आपको गिनवा दूँ कि ये किसी भी प्रकार के शरीर में जो दर्द होते हैं, हड्डियों में जो दर्द होते हैं, उनके लिए तो फ़ायदेमंद है ही। इसके अलावा जैसे कुछ बच्चे मंद बुद्धि टाइप के होते हैं, तो अगर वो भी रेगुलर इसका इस्तेमाल करें तो उनका भी दिमाग तेज़ होता है। आपको मेरी ये वीडियो कैसी लगी, ये जानकारी कैसी लगी? अगर आपको ये जानकारी और ये वीडियो पसंद आई हो तो आप ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक इस वीडियो को शेयर करिए ताकि और भी लोग इस जानकारी का लाभ उठा सकें। तो अब मैं आपको ये दही कट करके दिखा देती हूँ। ये देखिए कितनी अच्छी जमी है और देखने में बहुत टेस्टी भी लग रही है। वीडियो देखने के लिए थैंक यू फ्रेंड्स.